अब खबर भाई बहन के पवीत्र रिष्टे को उजागर करने वाले रक्षा बंधन के त्योहार की भाई बहन के पवीत्र रिष्टे की गहराई को उजागर करने वाला रक्षा बंधन का त्योहार ब्रहस्पतिवार को समुचे देश में मनाया गया पुराणों से चली आ रही इस परंपरा की धूम आज भी जिवीत है पन्वेल में राकी परणिमा का पर्व बड़े ही उत्सा के साथ मनाया गया देश में हर तरफ रक्षा बंधन का त्योहार बड़े ही हर्शोलास और उमंग के साथ मनाया गया इस शुबदिन को भाई बहन के पवित्र रिष्टे की याद में सेलिबरेट किया जाता है इस पवित्र अउसर पर बहन भाई की कलाई पर राकी बांध कर उसके लंबी आयू की कामना करती है तो भाई ता उम्र बहन की रक्षा करने की शपत लेता है इस पवित्र त्योहार का महत्व पुराणों एउम इतिहास में भी विशत किया गया है इस परवकी शुरुआत कब हुई इसके बारे में कोई जानकारी प्राप्त नहीं है मगर पुराणों में माननेता हैं कि राजा बली ने वामन आउतार में भगवान विश्नु को अपना द्वारपाल बना लिया था जिसकी वजह से माता लक्ष्मी चिंती धो उठी तब देवर्शी नारत ने माता लक्ष्मी को राजा बली को राखी बांधने की सलाह दी जिसके मताबिक माता लक्ष्मी ने बली को राखी बांधी और फिर राजा बली ने अपन बेहन लक्ष्मी को रक्षा का वचन देते हुए भगवान विश्नु की मुक्तता की वहीं इतिहास में भी एक कथा प्रचली थे हैं कि मुगल शासक बाहदुर्शा ने चितोड पर हमला करनी की योजना बनाई जब इस हमले की भनत चितोड की महरानी करनावती को लगी तब चितोड को बहदुर्शा के हमले से बचानी के लिए रानी करनावती ने बादशाह हुमायूं से मदद मांगी हाला कि उससे पहले महरानी करनावती ने बादशाह हुमायूं को राखी भेजी थी हुमायू ने भी राकी की गरिमा को ध्यान में रखते हुए रानी करनावती की सहायता की और चितोड पर अक्रमन करने वाले बहादूर शाह को ख़देड दिया इस तरह से राकी का पर्व भाई द्वारा बहन की रक्षा का प्रतीक बन गया पन्वेल में भी रक्षा बंधन यानि राकी पर्णीमा का पर्व बड़े ही उत्साह और मंगल में वातावरण में संपन्न हुआ आई ये नजर डालते हैं भाई बहन के पवित्र रिष्टे को मजबूती प्रदान करने वाले राकी के पर्व पर रक्षा बंधन के योहार भाईया हम से राखी बन हवाला तु हमार भाईया आज बाते रक्षा बंधन के योहार भाईया हम से राखी बन हवाला तु हमार भाईया आज बाते रक्षा बंधन के योहार भाईया हम से राखी बन हवाला तु हमार भाईया विजेखुटले के साथ करनाला टीवी के लिए हरिश मोकल की रिपोर्ट